अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Deeniyat सानवी निसाब साल शशुम सिक्स क्लास के स्टूडेंट के लिए। दरस हदीस। हदीस शरीफ तर्जुमे और मतलब के साथ पढ़ने पढ़ाने को दरस हदीस कहते हैं। सबक नंबर तीन, पेशाब में बेएहतियाती से अज़ाब कब्र। अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इस्तंज़िहू मिनल बौली फ़इन्न आम्मत अज़ाबिल क़ब्र मिन्हु। दारुल कुतनी। अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इस्तंज़िहू मिनल बौली फ़इन्न आम्मत अज़ाबिल क़ब्र मिन्हु। तर्जमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पेशाब से बचो, तुम पेशाब से बचो, इसलिए कि आम तौर पर कब्र का अज़ाब इसी से होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पेशाब से बचो, इसलिए कि आम तौर पर कब्र का अज़ाब इसी से होता है। तशरीह, इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब के छींटों से बचने की तालीम दी है। पेशाब के छींटों से बचने की तालीम दी है। पेशाब के छींटों से ना बचना और पेशाब के बाद पाकी हासिल ना करना कबीरा गुनाहों में से है। पेशाब के छींटों से ना बचना और पेशाब के बाद पाकी हासिल ना करना कबीरा गुनाहों में से है। आम तौर पर कब्र का अज़ाब पेशाब के छींटों से ना बचने की वजह से होता है। नीचे बैठकर ऊंची जगह या सख्त चीज़ पर या खड़े खड़े पेशाब करने से कपड़े और बदन पर छींटे लग जाया करते हैं। इससे बदन और कपड़ा नापाक हो जाता है। इससे बदन और कपड़ा नापाक हो जाता है और इस हालत में पड़ी हुई सारी नमाज़ें बेकार हो जाती है। इस हालत में पड़ी हुई सारी नमाज़ें बेकार हो जाती है। पेशाब हमेशा बैठकर नीची जगह में करना चाहिए ताकि इसके छींटे उड़कर कपड़े या बदन पर ना लगे। पेशाब से फ़रागत के बाद पानी इस्तेमाल करके खूब पाकी हासिल करना चाहिए। पेशाब से फारिग फ़रागत के बाद पानी इस्तेमाल करके खूब पाकी हासिल करना चाहिए।